आज मैं methi ke laddu की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, पर methi ke laddu की रेसिपी तो शेयर ही करूँगी, साथ ही साथ इसके फ़ायदे भी मैं बताऊँगी और लास्ट में इसके नुकसान भी बताऊँगी कि किसको नहीं खाना चाहिए। और जो लड्डू जैसे मेथी के खाते हैं तो उस बात का ज़रूर ध्यान रखिए कि इसका परहेज किस तरह से करें कि आपको पूरा पूरा फ़ायदा मिले, ये भी मैं इसमें बताऊंगी। तो पूरा वीडियो देखिएगा, स्किप मत करिएगा, तभी आपको समझ में आएगा।
Hi hello guys, welcome back to my channel Tanvi kitchen channel में आप सभी का मोस्ट वेलकम है। तो आज फिर एक न्यू वीडियो आपके सामने लेके आई हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और मेरे चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब, ताकि जब भी मैं आपके सामने जो न्यू वीडियो लेके आऊँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। और हाँ, यदि आपको कोई कंफ्यूजन हो तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा, मैं उसका रिप्लाई जरूर देती हूँ। तो देखिए मेरा वीडियो।
तो देखिए गाइस, लड्डू बनाने के लिए मैंने ले लिया है मेथी। मेथी करीबन मैंने एक कटोरी के लगभग ली है। इनको अच्छे से साफ़ कर लेना है। साफ़ करने के बाद में ही इसको यूज लेना है, क्योंकि इसमें धूल मिट्टी होती है तो अच्छे से साफ़ कर लेना है। तो आप सभी को पता है कि जो methi ke laddu होते हैं ज़्यादातर सर्दियों के दिनों में ही खाए जाते हैं, पर ना इस टाइम ना तो गर्मी है ना ही सर्दी है, ये रनिंग टाइम है यानी बारिश का मौसम है। उसमें भी कई लोगों की क्या होता है, जोड़ों में पेन, कमर में पेन, मसल्स में दर्द ये होता है, तो ये लड्डू ज़रूर बना के खाएँ। तो गाइस मैं क्या कर रही हूँ, ये लड्डू जो बना रहे हैं वो मेथी के बना रहे हैं। तो मेथी को अच्छे से मैंने इसको पीस लिया है, ज़्यादा फाइन भी नहीं पीसी है। तो इसको हम क्या करने हैं, छान लेंगे। तो छान लेंगे तो इससे बारीक बारीक नीचे रह जाएगा और मोटा मोटा ऊपर ही रह जाएगा। तो मेथी के जो लड्डू बना रहे हैं वो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करते हैं। पहले के ज़माने के लोगों को आपने देखा होगा, बड़े बूढ़े लोग होते थे, जैसे हमारे दादी नानी होती थी, उनको सभी को देखते होंगे आप, methi ke laddu ज़रूर बना के खाते हैं। वो मौसम के अकॉर्डिंग जैसे सर्दी में ज़रूर बना के खाते हैं। तो वो क्या करते हैं कि हमारे जोड़ों में पेन होता है वो बिल्कुल भी नहीं होने देता है, इसलिए ये methi ke laddu बना के खाते हैं, क्योंकि मेथी में गर्माहट होती है, गर्म तासीर की होती है। तो ये हमने मेथी को अच्छे से छान लिया है, ऊपर का पार्ट इसको एक साइड रख लिया है, उसको आप फेंकिएगा नहीं, उसको बालों में यूँ ले सकते हो दही में मिला के, तो इस तरह से कर सकते हो। अब मैं इसको एक साइड रख लूँगी और फिर क्या करेंगे, ये ये कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में मैं डाल दूँगी करीबन बड़े साइज़ के दो चम्मच घी डाल दूँगी। देसी घी में ही बनाइएगा ये, जब भी आपको ये लड्डू अच्छे लगेंगे। तो ये लड्डू पहले के लोग, ज़माने के लोग होते हैं जो ज़रूर बना के खाते थे। और आप सभी को पता है कि पहले के लोग कितने ज़्यादा मेहनती होते थे, मेहनती होते थे और खाते थे इन्हों को। तो मेहनत ये जी आप ये लड्डू खाए तो वर्कआउट ज़रूर करें, क्योंकि इसमें हम घी यूज कर रहे हैं तो जिस किसी को कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम हो तो ज़रूर बना के, जैसे खा रहे हो तो आप उसको वर्कआउट ज़रूर कीजिएगा गाइस। तो गाइस मैंने क्या कर लिया है, अब मैं इसमें ड्राई फ्रूट, सभी ड्राई फ्रूट फ्राई कर लूँगी। मैंने घी डाल के पूरे ड्राई फ्रूट फ्राई कर लेना है। बादाम को ज़्यादा नहीं तलना है, नहीं कड़वाहट आ जाएगी, थोड़ा बहुत ही इसमें फूलने लगे फिर आपको तुरंत निकाल लेना है बादाम को।
तो ये लड्डू जो होते हैं, जैसे विटामिन डी भरपूर मात्रा में होता है, विटामिन सी होता है, फाइबर होता है और कई तरह के ऐसे मल्टी विटामिन्स होते हैं कि हमारी बॉडी की को ज़रूरत होती है उस चीज़ की। यदि हमें नहीं मिल पाते हैं तो हमारे शरीर में, मसल्स में, जोड़ों में, इनों में पेन होना स्टार्ट होता हो जाता है। तो इस टाइम आप देख रहे हो नए नए लोगों में ही जैसे कमर में दर्द, जोड़ों में दर्द बहुत ज़्यादा होता है। तो ये लड्डू ज़रूर बना के खाएं। पर मैं जो लड्डू बनाने का तरीका बना बताऊंगी, जैसे जैसे मेथी को लोग क्या होते हैं कि दूध में भिगो के घंटों दूध में भिगोते हैं, घी में भिगोते हैं, वो प्रोसेस आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। मैं बिल्कुल सादा सिंपल बताऊंगी, उसमें ही आपके लड्डू बहुत ही टेस्टी बनेंगे, बहुत ही अच्छे बनेंगे। तो ये मैंने पूरे ड्राई फ्रूट फ्राई कर लिए हैं और फिर हमें क्या करना है, इसमें आटा डाल देना है। तो थोड़े बड़े साइज़ का बाउल लिया, उसको मैंने गेहूं का आटा जो हम खाने बनाते हैं, चपाती बनाते हैं, वो ही आटा लिया है मैंने, तो इसमें डाल दिया। अब हम इसको सेक लेना है। तो, तो अभी इसमें और घी हमें नहीं डाला है, बाद में डालेंगे इसमें। तो जो बादाम जो हमें मेथी के लड्डू बना रहे हैं, जो ज़्यादातर लोग गर्मी सर्दियों के दिनों में ही खाते हैं, पर इस टाइम ना तो सर्दी है ना ही ज़्यादा गर्मी है, तो इस टाइम भी आप बना सकते हो और खा सकते हो। क्योंकि जैसे बारिश का मौसम होता है तो क्या होता है कि हमारे जोड़ों में दर्द ये बहुत ज़्यादा होने लगता है, तो ये ज़रूर बना के खाएँ। और मैं ये भी बताऊंगी कि इसको किस तरह से खाएं कि आपको ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि कई लोग खाते भी हैं पर उनको फ़ायदा नहीं मिलता, उनको फ़ायदा क्यों नहीं मिलता ये भी मैं बताऊंगी। तो गाइस देखिए मैंने और घी इसमें डाल देना है, क्योंकि मेरे को घी कम लग रहा है, तो मैं करीबन दो चम्मच और घी डाल दूंगी, क्योंकि इसमें घी में अच्छे से इसको जो लड ये गेहूं का आटा है इसको अच्छे से सिकाई करनी है, इसमें कच्चापन बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। कच्चापन रह जाएगा तो आपके लड्डू जैसे आप खाओगे तो जैसे चिपचिपे से लगेंगे, अच्छे नहीं लगेंगे। तो जो आटा है उसको अच्छे से सिकाई कर लेनी है, क्योंकि इसका कलर सा चेंज हो जाए अच्छे से, जब तक इसके और खुशबू सी आने लगे, जब तक इसको अच्छे से सिकाई करनी है, इस बात का ज़रूर ध्यान रखना है। तो गाइस जो लड्डू होते हैं इसमें विटामिन डी भरपूर मात्रा में होता है, फाइबर होता है, और आप सभी को पता है कि इसका फ़ायदा मैंने बताया दिया, जोड़ों पेन इनों के लिए बहुत ही अच्छा होता है, और जैसे जैसे आपके बालों के लिए भी बहुत अच्छा होता है, और आपके शरीर में ताकत ना हो, कमज़ोरी सी महसूस होती हो तो ये लड्डू ज़रूर बना के खाएं। और जो लेडी अपने बच्चों को फीडिंग करा रही है तो वो उनको भी ज़रूर बना के खाना चाहिए। तो यदि आप ये मेथी के लड्डू खाओगे तो ऑटोमेटिक आपके बच्चे के लिए दूध भरपूर मात्रा में आएगा, कमी नहीं रहेगी, अच्छे से दूध आने लगेगा। तो ये लड्डू ज़रूर बना के खाएं। तो गाइस अब मैंने मेथी डाल दी, हमारा दलिया अच्छे से सिक गया है, जो हमने आटा था अच्छे से सिक गया था। गरम गरम में मैंने मेथी डाल दी, तो उससे क्या होगा, उसमें गर्माहट आके और अच्छे से वो सिक जाएगा, क्योंकि हमें मेथी को ज़्यादा नहीं सेकना है।
तो अब हमें क्या करना है, हमें दूसरा नॉनस्टिक पैन ले लिया, उसमें एक चम्मच मैंने डाल दिया है घी और फिर मैंने गर्म होने के बाद में मैंने डाल दिया इसमें गोंद। गोंद ज़्यादा नहीं डालना, थोड़ा सा ही डालना, ज़्यादा नहीं डालना क्योंकि गर्माहट होती है गोंद में भी। तो गोंद डालते हैं तो इसमें लड्डू भी टेस्टी बनते हैं और जोड़ों में दर्द इनों में तो फ़ायदा करेगा ही करेगा, तो इसलिए आपको गोंद ज़रूर डालना है। तो गोंद मैंने इसमें डाला है। तो जो हम ये लड्डू बना रहे हैं बहुत ही जैसे कड़वे तो लगते ही हैं, थोड़े बहुत तो कड़वाहट होती है, जाहिर सी बात है कि मेथी में कड़वाहट होएगी जब भी तो आपको पता चलेगा कि मेथी डाली है इसमें। तो गाइस देखिए गाइस ये अच्छे से फ्राई हो गया है तो घी ज़्यादा ही डालिएगा क्योंकि हमारा गोंद अच्छे से फूल जाएगा, जब भी अच्छा लगेगा। यदि गोंद अच्छे से फूलेगा नहीं तो हमारे मुंह पे आएगा तो वो चिपकने लगेगा, इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा गाइस। तो मैंने बीच में इसको चेक कर लिया है और फिर बाद में इसको अब मैंने दूसरी साइड देखा है कि ड्राई फ्रूट हमारे बिल्कुल ठंडे हो गए हैं। अब मैं इसको ग्राइंडर जार में डाल के अच्छे से पीस लूँगी, फाइन सा पीस लूँगी। आप चाहो तो दरदरा रखिए, मैं अच्छे से फाइन से पीस लूँगी। इसमें अच्छे से दिखना नहीं चाहिए क्योंकि मेरे बच्चे दिखते हैं ड्राई फ्रूट तो खाते नहीं है, इसलिए मैं इसको फाइन ही पीसूँगी। तो जो ये लड्डू बना रहे हैं बहुत ही अच्छे लगते हैं, मैं बच्चों को भी ज़रूर देना चाहिए, बच्चों के जैसे पेट के लिए बहुत ही अच्छा होता है, तो बच्चों को भी ये दवा का काम करती है, ये लड्डू दवा का एक तरह से दवा का काम करता है। कई लोग क्या होते हैं कि लड्डू खाते हैं पर वो सोचते हैं कि हमारा तो कोई फ़ायदा ही नहीं किया, पर परहेज ही नहीं रखोगे तो फ़ायदा कैसे होगा। तो गाइस अब मैंने ये जो ड्राई फ्रूट अच्छे से पीस लिए हैं, सीधा मैंने इसी आटे में डाल दिए हैं। डाल देना है तो दो बेच में पीस लेना है। तो मैं बता रही थी कि लड्डू खाते हैं फ़ायदा भी नहीं करते, फ़ायदा क्यों नहीं करते इस बात का बता रही हूँ, क्योंकि वो खटाई खाते रहते हैं, लड्डू खाते हैं, खटाई भी खाते रहते हैं, दही खाते रहते हैं, तो उससे क्या होता है कि आपके शरीर में स्वेलिंग आ जाती है, तो वो ज़्यादा पेन होता है, स्वेलिंग आता है, खून का पानी हो जाता है, तो वो बिल्कुल आपके फ़ायदे की जगह नुकसान करने लगेगा। तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा गाइस, यदि आप ये लड्डू खा रहे हो तो आपको खटाई बिल्कुल भी नहीं खानी है, दूध बिल्कुल नहीं लेना है, और नहीं गाइस दूध नहीं, दही बिल्कुल नहीं लेना है, दही खटाई ये नहीं खानी है ये जब तक आप ये लड्डू खा रहे हो, methi ke laddu खा रहे हो जब तक। तो गाइस ये दूसरी साइड मैंने गोंद है जो अच्छे से ठंडा हो गया था तो इसको अच्छे से मैश कर लिया है चम्मच से। अब मैं क्या करूँगी, सीधा इसी में डाल दूँगी, मिला लेंगे। तो सभी चीज़ें मैंने इसमें डाल दी है। अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेना है। तो मैं आपको बता रही थी कि फ़ायदा क्यों नहीं करते हैं, क्योंकि हम परहेज नहीं करते हैं, परहेज से हम खाएंगे तो ज़रूर फ़ायदा करेंगे। परहेज करके खाएं, जब तक भी आप methi ke laddu खाएं ना तो आपको दही का सेवन करना है, ना खटो खटाई लेनी है। जैसे जैसे आपको जैसे कैरी की खटाई हो या जैसे दही हो या नींबू हो, ये बिल्कुल भी नहीं लेने हैं जब तक आप ये लड्डू खा रहे हो। तो जब भी आप कोई फ़ायदा करेंगे, जब भी आपकी हेल्थ अच्छी रहेगी। तो गाइस मैंने ड्राई फ्रूट सब कुछ डाल दिए हैं, अच्छे से मिला लिया। उसके बाद में मैं क्या डाल रही हूँ इसमें शुगर पाउडर।
तो आप इससे क्या होगा कि बूरा भी बोलते हैं, तो इससे डालने से क्या होगा, ये ठंडक भी देता है शरीर में, क्योंकि मेथी होती है उसकी तासीर गर्म ज़्यादा होती है। तो इसलिए आपको इसमें शुगर ज़रूर डाल देना है, क्योंकि ना तो इस टाइम गर्मी है ना ही ज़्यादा सर्दी, जैसे सर्दी है इस टाइम मैंने शुगर डाला है। ज़्यादातर सर्दियों में इसको गुड़ के साथ ही बनाया जाता है, पर इस टाइम जो बना रहे हो तो आप इसे शुगर के साथ ही बनाएं, क्योंकि ये ज़्यादा सही रहता है। ना तो गर्मी होगी, यदि आप गुड़ के साथ बनाओगे तो ज़्यादा गर्म हो जाएगा और फिर आप पता है कि प्रॉब्लम हो सकती है। अब मैं इसके लड्डू शेप बना लूँगी, जितने भी बड़े साइज छोटे साइज में आपको लड्डू बनाना उस शेप में बना लीजिएगा गाइस। तो मैंने आपको बता दिया कैसे खाना है कैसे नहीं खाना है, मैंने बता दिया। लास्ट में मैं बता देती हूँ, जो प्रेग्नेंट लेडी हो उसको ये लड्डू बिल्कुल भी नहीं खाने हैं, और जिसके पेट में अल्सर हो रहे हों उनको भी ये लड्डू नहीं खाने हैं, नहीं ज़्यादा हो जाएंगे आपके पेट में अल्सर हो तो उनको भी बिल्कुल भी नहीं खाने ये लड्डू। और, और भी कई जैसे जिससे पेशेंट के शुगर, शुगर जिसके लो हो, शुगर जैसे डायबिटीज़ लो हो तो उसको भी ये नहीं खाना, क्योंकि ये डायबिटीज़ को कम करते हैं लड्डू। तो जिसके डायबिटीज़ के पेशेंट हो उसको खाना है, ज़्यादा है हाई है तो उसको खाना है, लो है तो नहीं खाना है। तो ये लड्डू हमारे बिल्कुल बन के रेडी हो गए। तो आपको मैंने बता दिया है कि किन लोगों को खाना है किन को नहीं खाना है, और सुबह सुबह मॉर्निंग में ही खाना है इन लड्डू को, जब भी ज़्यादा फ़ायदा करेंगे। और करीबन एक घंटे के बाद में आपको कुछ करना खाना है, इससे पहले कुछ नहीं खाना। लड्डू को खाना सबसे खाली पेट में खाना, जब ज़्यादा फ़ायदा करेंगे। तो ये हमारे लड्डू बनके बिल्कुल रेडी हो गए हैं। आपको हमारा लड्डू बनाने का तरीका कैसा लगा और आपको मैंने फ़ायदे भी बताए, साथ ही साथ वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को करें सब्सक्राइब। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट।